शूगर और बीपी रिवर्स हो सकता है ध्यान से सुन लिजिए सिर्फ साथ दिनों में सही सुना आपने शूगर बीपी थाईड़ जैसी व्मारिया रिवर्स हो सकती है सैकड़ों लोगों पर अजमाया हुआ तरीका आज आपके साथ है आपको बस देखना है समझना है करना क्या है मेरा नाम अचारय मनीश है और मैं हिम्स होस्पिटल चंडीगड में हूँ आप जिसको खाना बोलते हो दाल चावल रोटी आप इसी को खाना बोलते हो ना और ये खाना बस आपको करना क्या है आएसे इसको प्लेट टू माल लेना है समझाया प्लेट टू माल लेना है तो यगर ये प्लेट 2 बन जाएगा तो प्लेट 1 क्या होगा वो बताता हूँ सबसे वहले आपको तोलना है अपना वजन जैसे मेरा वजन लगबग 70 किलो है 71 किलो तो मेरा वजन आपने देख लिया जितना मेरा वजन है यहीं से फॉर्मूला शुरू होता है शुगर और वीपी को रिवर्स करने का कैसे रिवर्स होगा ध्यान से देख लीजिए सुबा बारा बज़े से पहले सुबा बारा बज़े से पहले यानि कि आपका जो नाश्ता है बारा बज़े से पहले इस तरह से लगबग आपका वजन कितना दोलावेन है 70 किलो अगर आपका वजन 60 किलो है तो 600 ग्राम 70 है तो 700 ग्राम और 50 किलो है तो 500 ग्राम इतनी बड़ी फ्रूट आपने 12 बैसे पहले खानी है चाए एक बार में खाओ चाए किस्तों में खाओ ज्यादा खा सकते हो कम नहीं खाना यही बनेगी आपकी दवाई और यह कहलाएगी प्लेट वन यानि की प्लेट वन तो यह हो गया नाश्ते की प्लेट वन जिससे आपको पता चलेगा शुगर वाले पेशन्ट और बीपी वाले पेशन्ट के लिए खास तो तो 12 बैस तक आपने अपने वजन गुणा 10 500 ग्राम यानि कि मेरा वजन 70 किलो तो लगबग 700 ग्राम साथ है तो 600 ग्राम अलग लगतर है फ्रूट वराइटी में यह आपने खा लिए उसके बाद अब आजाओ लंच पे और दिनर पे लंच और दिनर में क्या करना है आपने अपने वजन गुड़ा 5 ग्राम इसको आपन 3-4 आइट में और यह आपकी बन जाएगी प्लेट वन यानि कि सलाद तो प्लेट वन अगर आपने अपने वजन गुड़ा 5 ग्राम साड़े 300 ग्राम लंच में और डिनर में खानी शुरू कर दी तो आपकी शूगर और बीपी रिवर्स कैसे हो जाएगा उसका साइंटिफि बॉड़ी को चाहिए एकदम शुगर बॉड़ी में नहीं बढ़ेगी और जिसको बीपी है उसको रिवर्स करने के लिए स्पेशल तरीका क्या है जैसे मेरे आगे यह है धनिया पुदीना कड़ी पत्ता और पालक यह सारों को बरीक चौप कर लिया अब इसको चौप करके आपने अपने वजन गुणा एक यानि कि मेरा वजन अगर 70 किलो तो 70 ग्राम शाम को 4-5 बज़े के लगबग यो स्नैक्स का टाइम है इतने पत्ते खाने है चबा चबा के अगर पत्ते नहीं खा सकते तो मेरे हाथ में यह है ग्रीन जूस यानि कि इसी पालक इसी कड़ी पत चोड़ी चूट सकती है तो शुगर की गोली बीपी की गोली थाइरड़ी गोली आपको छोड़नी है और परहेज क्या है सिरफ आपको कुछ दिन के लिए कोई भी प्रोडबॉट्ट जो जानवर से प्राप्त होता है यानि कि कोई भी ऐनिमल प्रोड़क्ट जैसे मान जी आप दूध हो गया पनीर हो गया दही हो गया इसको छोड़ना है और यह जो मैं आपको नुस्का बता रहा हूं यह जो हमारे पीछे मेरे आप हॉस्पिटल देख रहे हो यह चंडीगण में स्थित है हिम्स हॉस्पिटल यहां पर सैकडो लोगों पर यह हॉस्पिटल में अजमाया जा चुका यह तरीका और इस हॉस्पिटल में बहुत सारे पेशन्ट की शूगर और बीपी की गोलिया छूट जाती है यानि कि किड़नी फेल लीवर फेल वाले लोग भी ठीक होते हैं और यह जो हैं कभी भी किसी को बिना भिगोई नहीं खाने चीए सुबा बर्स हो जाएगा और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और यही आज भारत में 10 क्रोड़ लोग बीपी के पेशन्ट है और लगबग 10 क्रोड़ लोग शूगर के पेशन्ट है यह 20 क्रोड़ लोगों की दवाईयां बंदोने से इस नुस्खे को अपनाईए जो हमने हजारो लोगों पर अपनाया है और हिम्स होस्पिटल चंडीगड के इस ग्राउंड से मैं आपको यह वादा करता हूं कि बीपी शुगरी गोली बंदो सकती है बस तरीका आपको मैंने सिखा दिया